Hello friends, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, आज का हमारा ये सेशन है ये वन लाइनर से रिलेटेड है। अगर आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम या कंपटीशन लेवल की तैयारी कर रहे हैं, इसके अलावा आप ITI कर रहे हैं, अप्रेंटिसशिप या फिर cti कर रहे हैं, तो ये क्लास है वो आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहने वाली है। वीडियो को एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको पर डे शाम आठ बजे एक नया वीडियो देखने के लिए मिल जाता है, ओनली टेक्निकल रिलेटेड। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, कांच की प्लेट की सरफेस फिनिश चार से आठ माइक्रोन तक मिलती है, यह किस ओर संकेत करती है? यानी कि जो कांच की सरफेस प्लेट होती है, जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, कास्ट आयरन सरफेस प्लेट होती है, ग्रेनाइट सरफेस प्लेट होती है, उसी प्रकार हमारी कांच की सरफेस प्लेट भी होती है। उसकी जो फिनिशिंग, उसकी एक्यूरेसी होती है वो चार से आठ माइक्रोन तक मिलती है। यह किस ओर संकेत करती है कि इसका मतलब क्या है या यह क्या चीज़ दर्शाती है? तो ये क्या दर्शाती है? तो इसकी प्लेट की कार्य उपयुक्तता की ओर निर्देश करती है, यानी कि कार्य जो हमारा वर्क पीस है वो कितना यूजफुल बनेगा, कितना एक्यूरेट हमारे लिए बनकर आएगा, उसकी ओर इशारा करती है। यानी कि चार से आठ माइक्रोन तक इसकी एक्यूरेसी है सरफेस प्लेट की, यानी कि इतनी एक्यूरेसी में ये हमारी जॉब को बना सकती है। ठीक है, यानी कि इतनी एक्यूरेसी तक इसके द्वारा हम क्या है सरफेस को चेक कर सकते हैं कि इतना फिनिश है या नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, धातु की सतहों पर लाइन खींचने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? धातु की सरफेस पर लाइनें खींचने के लिए, तो धातु की सरफेस पर सबसे पहले हम लगाते हैं मार्किंग मीडिया, उसके बाद उस पर ड्राइंग के अकॉर्डिंग लाइनें खींची जाती है, ड्राइंग के अनुसार वहाँ पर लाइनें खींचकर मार्किंग की जाती है। उसके बाद उन मार्किंग लाइनों को पक्का किया जाता है पंच और हैमर के द्वारा। तो जो मार्किंग लाइनें खींची जाती है वो किसके द्वारा खींची जाती है? तो वो किसके द्वारा खींची जाती है? तो स्क्राइबर का प्रयोग किया जाता है। यानी कि उन लाइनों को खींचने के लिए हम किसका यूज करते हैं? स्क्राइबर का यूज करते हैं। स्क्राइबर के पॉइंट होते हैं वो, अगर स्क्राइबर हमारा हाई कार्बन स्टील का बना है तो पॉइंट को हार्ड एवं टेम्पर करेंगे, लेकिन ज़्यादातर हमारे स्क्राइबर जो होते हैं वो माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं, तो उनके पॉइंट को केस हार्ड किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किन उपकरण द्वारा कैसे जॉब को जकड़ कर रखा जाता है? यानी कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। किन उपकरण द्वारा कैसे जॉब को जकड़ कर रखा जाता है? तो वहाँ पर इतना कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा, ये थोड़ा ज़्यादा ही कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। तो क्या दिया इसमें, वाइस द्वारा हार्ड जा की सहायता से जॉब को जकड़ लिया जाता है और वह हिलने नहीं देता है। जिग और फिक्सर में भी क्लैंप किया जाता है। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है वो आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोल्ट जो को किस धातु से बनाया जाता है? सोल्ट जो को किस धातु के द्वारा बनाया जाता है? तो एल्यूमिनियम की चादर से, ताकि जोब की सतह विकृत न हो पाए। विकृत का मतलब जो हमारी पार्ट जो हमने बनाया है, जोब जो बनाया है, जिसकी सरफेस हमने फिनिश की है, जोब को तैयार किया है, तो उस स्मूथ सरफेस को, फिनिश सरफेस को उस पर डेंट वगैरह ना आए, उस पर क्या है निशान जाके निशान ना पड़े, उनसे बचने के लिए, यानी कि विकृति का मतलब क्या होता है कि कोई भी उस पर इफेक्ट ना आए, किसी भी प्रकार का उस पर कोई प्रभाव ना पड़े, ठीक है। तो इसके लिए क्या है, सॉफ्ट जा किस धातु के बनाए जाते हैं? तो सॉफ्ट जा हमारे एल्यूमिनियम की चादर वगैरह के बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, वाइस का साइज किससे लिया जाता है? जो हमारी वाइस होती है, बेंच वाइस होती है, उसका साइज हम किसके द्वारा लेते हैं? तो जा प्लेट या फिर जबड़ों की चौड़ाई से लिया जाता है। किससे? जबड़ों की चौड़ाई या जा प्लेट के द्वारा लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर क्वेश्चन जो है उसमें क्या लिखा हुआ है कि ध्रुव बेस बेंच वाइस का मुख्य उपयोग क्या है? ध्रुव बेस बेंच वाइस, ठीक है, यानी कि इसमें कौन सी बेंच वाइस है जो जिसका बेस है वो हम रोटेट कर सकते हैं, घुमा सकते हैं, तो उसका मुख्य यूज हम कहाँ करते हैं? तो जॉब को बार बार खोलना व बांधना नहीं पड़ता है, यानी कि कौन सी होती है? स्वीवल बेस बेंच वाइस। कौन सी? स्वीवल बेस बेंच वाइस की यहाँ पर बात की गई है, जिसमें क्या है कि उसके बेस को हम इधर उधर दोनों तरफ घुमा सकते हैं 360 डिग्री में, ठीक है। तो इसमें क्या है, जॉब को बार बार खोलने या बांधने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, अपने कार्य के अकॉर्डिंग उसको एंगल पर घुमा लिया जाता है। एक होती है यूनिवर्सल बेंच वाइस, तो यूनिवर्सल बेंच वाइस में क्या होती है कि एक तो स्विवल बेंच वाइस होगी और एक होगी यूनिवर्सल बेंच वाइस। तो जो स्विवल बेस बेंच वाइस होगी उसमें तो ओनली बेस को हम मूवमेंट देते हैं, लेकिन यूनिवर्सल बेंच वाइस जो होती है उसमें उन बेस को भी घुमा सकते हैं, यानी कि उसमें क्या है 360 डिग्री में भी घुमा सकते हैं और हॉरिजेंटल और वर्टिकल प्लेन में भी उसको एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, एक और होती है हमारी इसके अलावा क्विक रिलीज बेंच वाइस, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बेंच वाइस होती है। क्विक रिलीज बेंच वाइस बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसमें क्या होता है, क्विक रिलीज बेंच वाइस में हाफ नट लगा हुआ होता है। ठीक है, लीवर के माध्यम से हम हाफ नट को इंगेज और डिसंगेज कर सकते हैं और आसानी से कोई पार्ट या जॉब को जल्दी खोलना या बंद करना इसके द्वारा किया जा सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं तो आगे इसमें क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है कॉम्बिनेशन बेंच वाइस का जबड़ा किस आकार का होता है। किसकी बात की गई है, कॉम्बिनेशन बेंच वाइस की गई है। अब कॉम्बिनेशन बेंच वाइस क्या होती है, कॉम्बिनेशन बेंच वाइस वो होती है जिसमें हम राउंड जॉब को भी पकड़ सकते हैं, फ्लैट जॉब को भी आसानी से पकड़ सकते हैं। तो बात की गई है कॉम्बिनेशन बेंच वाइस का जबड़ा किस आकार का होता है, तो इसका जबड़ा है वो वी आकार का होता है और साथ में फ्लैट आकार का भी बना हुआ होता है। इसमें लिखा हुआ नहीं है यहाँ पर, फ्लैट और वी आकार दोनों शेप में बना हुआ होता है, जिसमें हम क्या कर सकते हैं कि हम गोल रोड वगैरह भी पकड़ सकते हैं और फ्लैट जॉब भी पकड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है और इसमें दिया है वर्टिकल मशीन वाइस का प्रयोग क्या करने के लिए किया जाता है। वर्टिकल मशीन वाइस का प्रयोग पूछा गया है। एक होती है हॉरिजॉन्टल मशीन वाइस जो हम प्लेन सरफेस पे रखते हैं, लेकिन वर्टिकल मशीन वाइस भी होती है। ठीक है, जिसको क्या है हैंडल भी लगा हुआ होता है और वो क्या चलती है, वर्टिकल पोजीशन में चलती है। तो वर्टिकल मशीन वाइस का प्रयोग क्या करने के लिए करते हैं, तो इसका प्रयोग सिरों पर मिलिंग क्रिया करने के लिए किया जाता है। यानी मिलिंग मशीन के साथ में वर्टिकल मशीन वाइस है वो यूज की जाती है। वर्कशॉप वगैरह में जाओगे वहाँ पर आपको वर्टिकल मशीन वाइस ज़रूर देखने के लिए मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है टूल मेकर्स क्लैंप किस वाइस को कहते हैं। तो टूल मेकर वे टूल मेकर क्लैंप किस वाइस को कहते हैं। टूल मेकर क्लैंप को पैरेलल क्लैंप के नाम से भी जाना जाता है। टूल मेकर क्लैंप को पैरेलल क्लैंप के नाम से भी जाना जाता है डियर फ्रेंड। और वो क्या होते हैं, छोटे छोटे वर्क पीस जो फिनिश किए हो, स्मूथ हो, उनको क्लैंप करने के काम में आता है। ठीक है, तो क्या दिया है कि समांतर क्लैंप वाइस को टूल मेकर क्लैंप कहते हैं।
ठीक है, तो टूल मेकर क्लैंप को पैरेलल क्लैंप या समांतर क्लैंप भी हम बोल सकते हैं, इसके नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर पोस्ट क्या है? तो यहाँ पर क्या है, पोस्ट। पोस्ट किसकी बात की गई है? तो ये बात की गई है हेमर की। तो हेमर पोस्ट क्या चीज़ होती है? तो पेन और फेस के बीच के भाग को, जिसको चीक या पोस्ट बोला जाता है, ठीक है, उसको चीक के नाम से भी जाना जाता है, गाल के नाम से, चीक के नाम से, ठीक है, जिसमें क्या होता है, आई होल बना हुआ होता है। तो क्या दिया है, पिन तथा फेस के बीच का भाग पोस्ट कहलाता है। क्या? पिन तथा फेस के बीच का भाग है वो पोस्ट कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है और नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर क्या दिया हुआ है, नायलॉन किस पदार्थ का, किस प्रकार का पदार्थ है? नायलॉन किस पदार्थ प्रकार का पदार्थ है? तो ये एक रबर टाइप में, लाइक प्लास्टिक टाइप में, यानी एक मिक्स सा एक होता है, रबर टाइप में होता है, ज़्यादातर देखने के लिए मिलता है। नायलॉन आपने देखा होगा, बहुत जगह नायलॉन है वो यूज किया जाता है। तो ये किस प्रकार का पदार्थ होता है? तो एक चिम्मड़ पेट्रोलियम पदार्थ है जो काफ़ी धक्का सहन करने की सामर्थ्य रखता है, यानी कि चिम्मड़ पेट्रोलियम पदार्थ है, यानी कि जेली टाइप में, एक रबर टाइप में मिलने वाला पदार्थ है जो काफ़ी धक्का सहन करने की सामर्थ्य रखता है, यानी कि झटके वगैरह हैं वो अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है। ठीक है, तो नायलॉन है वो एक चिम्मड़ पेट्रोलियम जेली टाइप में पदार्थ में होता है। ठीक है, लाइक इसको रबर टाइप में भी थोड़ा हम मान सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें है मर्दू हैमर के विविध प्रकार बताओ। मर्दू हैमर कौन सा होता है? तो सॉफ्ट हैमर की बात की गई है यहाँ पर। सॉफ्ट हैमर में कौन से कौन से हैमर आते हैं? जैसे प्लास्टिक है, मेलेट है, नायलॉन है, कच्चे चमड़े के हैं, रबर के हैं। तो उस प्रकार के पदार्थ से बने हुए हैमर क्या होते हैं? सॉफ्ट हैमर होते हैं, जिनको मर्दू हैमर बोला जाता है। तो क्या दिया है आंसर में? कार्य निमनता के अनुसार प्लास्टिक, नायलॉन, मेलेट तथा कच्चे चमड़े से निर्मित होते हैं। ठीक है, प्लास्टिक, नायलॉन, मेलेट, कच्चे चमड़े, रबर आदि के बनाए जाते हैं। कौन? सॉफ्ट हैमर बनाए जाते हैं। मेलेट जो होता है वो लकड़ी का बना हुआ होता है, यानी कि लकड़ी से बने हैमर को मेलेट भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, चाबी के अतिरिक्त स्पैनर को और किस नाम से जाना जाता है?
यानी कि चाबी के अतिरिक्त स्पेनर, स्पेनर जो होता है उसको हम चाबी बोलते हैं, ठीक है। स्पेनर को और किस नाम से जानते हैं, तो उसको क्या है, रेंच के नाम से जानते हैं। और रिंग स्पेनर होते हैं उसको पाना बोला जाता है, ठीक है। तो वही दिया हुआ है आंसर में क्या है, रेंच या फिर रेंच और पाना आदि के नाम से जाना जाता है। यानी कि हम रेंच भी बोल सकते हैं उसको, और जो रिंग स्पेनर होता है उसको घरों में पाना बोला जाता है, ठीक है। तो इन नामों से इनको जाना जाता है, यानी कि चाबी, स्पेनर, रेंच और पाना सभी एक ही चीज़ के इतने सारे नाम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, कार्यशाला में प्रयुक्त स्पेनर्स की निर्माणक प्रक्रिया क्या है? यानी वर्कशॉप में जो यूज में लेते हैं स्पेनर वो किस प्रकार से बनाए जाते हैं। वर्कशॉप में जो हमारे पास स्पेनर अवेलेबल होते हैं वो किस तरह से बनाए जाते हैं, किस तरह से उन पे हीट ट्रीटमेंट किया जाता है, किस उनको क्या हार्ड एवं टेम्पर किया जाता है या क्या केस हार्ड किया जाता है, क्या उनको ढलाई करके बनाया जाता है या फिर फोर्ज करके बनाया जाता है, उसी के बारे में पूछा हुआ है। तो किस प्रकार से बनाते हैं, तो स्पेनर्स वेनेडियम स्टील से फोर्ज कर बनाए जाते हैं और उन्हें हीट ट्रीटमेंट द्वारा हार्ड एवं टेम्पर किया जाता है। स्पेनर्स है वो वेनेडियम स्टील के ज़्यादातर आपको देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको मटेरियल पूछ लिया जाए तो वेनेडियम स्टील का बनाया जाता है। किस प्रकार से बनाया जाता है तो फोर्जिंग करके बनाया जाता है और उन्हें हीट ट्रीटमेंट द्वारा हार्ड एवं टेम्पर किया जाता है, यानी कि उनके ऊपर उष्मा उपचार किया जाता है और हार्ड एवं टेम्पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर क्या बोला हुआ है, इसमें बोला है छोटे व बड़े वर्ताकार बोल्टों को खोलने में कौन सा स्पैनर समर्थ होता है। यानी कि चाहे छोटे साइज के हो चाहे बड़े साइज के हो, वर्ताकार बोल्टों को खोलने के लिए, ठीक है, यानी कि राउंड बोल्ट जो होते हैं, राउंड नट जो होते हैं, उनको खोलने के लिए कौन सा एक स्पिनर है जो यूज किया जाता है। जैसे हेक्सागोनल, स्क्वायर, इस प्रकार के जो हमारे बोल्ट होते हैं, नट होते हैं, उनको तो क्या है हम स्पिनर्स के द्वारा खोल सकते हैं आसानी से। डबल एंडेड स्पिनर हो या सिंगल एंडेड स्पिनर हो, रिंग स्पिनर हो, इनके माध्यम से खोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बात की गई है चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, लेकिन गोलाकार वर्ताकार बोल्टों नटों को किसके माध्यम से खोला जाता है, तो क्या किससे खोलते हैं, एडजस्टेबल हुक स्पैनर के द्वारा खोला जाता है। अब एडजस्टेबल हुक स्पैनर किस प्रकार का होता है, तो थोड़ा इस तरीके से बना हुआ होता है। यहाँ पर एक जॉइंट लगेगा, फिर दूसरा यहाँ पर आएगा और यहाँ पर इसमें हुक बना होगा। तो इसको क्या है, यहाँ से इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ से मूवमेंट मिल जाती है, ठीक है।
ये इस टाइप में रहता है, ठीक है। अब इस जगह से इसको क्या करते हैं, मूवमेंट मिल जाती है। इस जगह से इसको क्या कर जाते हैं, मूवमेंट मिल जाती है, यानी कि इसको इधर कितना भी हम ऐसे घुमा सकते हैं। तो ये छोटे और बड़े दोनों साइज के बोल्टों को आसानी से खोल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, जॉब को पकड़कर कौन सा रेंच लॉक कर देते हैं, कि ऐसा कौन सा रेंच या स्पेनर है जिसके क्या है जॉब यानी वर्कपीस को हमने पकड़ा, नट और बोल्ट को उसमें पकड़ा और उसके बाद में उसमें एक लीवर लगा होता है जिसको दबाकर हम क्या कर देते हैं, उसको लॉक कर देते हैं। जब तक वो लीवर नहीं खुलेगा तब तक हमारा वर्कपीस भी, हमारा जॉब भी उस स्पेनर के अंदर से नहीं खुलेगा। तो वो कौन सा रेंच होता है, तो वो होता है लीवर जा रेंच। क्या होता है, लीवर जा रेंच होता है, जिसमें एक लीवर लगा होता है जिसको दबाकर हम जॉब को आसानी से उसमें लॉक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, प्लायर कास्ट स्टील धातु का क्यों बनाया जाता है। यहाँ पर बात की गई है प्लायर की, और प्लायर क्या होता है, हमारा प्लास जो होता है उसको प्लायर बोला जाता है। यह कास्ट स्टील मटेरियल का ही क्यों बनाया जाता है, ठीक है। जैसे कि हम बात करें स्पेनर की, तो हमने जस्ट पढ़ा था कि वेनेडियम स्टील का बनाया जाता है, ठीक है। यानी कि जो हमारे टूल एंड इक्विपमेंट होते हैं उनकी क्या है, उनके कार्य के अकॉर्डिंग सबकी अलग-अलग पर्टिकुलर कुछ मटेरियल होते हैं, उन्हीं से वो स्पेनर वगैरह या उन्हीं से वो इक्विपमेंट है वो बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर बात की गई है प्लायर की, तो प्लायर कास्ट स्टील मटेरियल के क्यों बनाए जाते हैं, तो क्यों बनाए जाते हैं कि उनकी सामर्थ्य में वृद्धि के ध्येय से, यानी कि उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज करने के रीजन से, ठीक है, उनकी स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए क्या है कि प्लायर को क्या बनाया जाता है, कास्ट स्टील से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, किस प्लायर को वायर कटर भी कह सकते हैं। ज़्यादातर इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट वो इनको यूज करते हैं, हमारे शॉप में कम इसका यूज करते हैं। तो किस प्लायर को वायर कटर के नाम से जाना जाता है, तो विकर्णी प्लायर को, क्योंकि उसमें पकड़ने की सामर्थ्य वाला जबड़ा नहीं होता है, यानी कि उसमें क्या है, क्लैंप करके पकड़ के रखने वाला जबड़ा नहीं होता, ओनली क्या होता है, कटिंग करने वाला होता है। जैसे आपने देखा होगा जो इलेक्ट्रीशियन वगैरह होते हैं वो अपने पास रखते हैं, जिससे क्या वो वायर को कट करते हैं और वायर को ऊपर से छीलने का काम करते हैं, ठीक है। तो वही क्या होता है, हमारा विकर्णी प्लायर होता है, जिससे क्या है वायर कटर भी कह सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया हुआ है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर लिखा हुआ है कि तंग स्थान के लिए कौन सा पेचकस उपयुक्त होता है। पेचकस होता है उसका नाम क्या होता है डियर फ्रेंड, उसको बोलते हैं स्क्रू ड्राइवर। पेचकस को क्या बोला जाता है, स्क्रू ड्राइवर हमारी टेक्निकल भाषा में बोला जाता है। तो तंग सरफेस के लिए, तंग स्थान के लिए कौन सा स्क्रू ड्राइवर सबसे बेस्ट रहता है, कौन सा उपयुक्त रहता है, तो ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर है वो तंग सरफेस के लिए यूजफुल रहता है। अब वो यूजफुल क्यों रहता है, तो वो इस प्रकार से बना हुआ होता है, ठीक है, एक इधर मुड़ गया और एक इधर मुड़ गया, इस प्रकार से बना हुआ होता है। तो ये क्या होता है, तंग सरफेस में ही चला जाता है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से दोनों तरफ में एक इधर मुड़ा हुआ होता है, एक इधर मुड़ा हुआ होता है, दोनों तरफ ऊपर नीचे मुड़ा हुआ रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि रेचेट पेचकस का क्या काम है, रेचेट स्क्रू ड्राइवर का काम क्या होता है, किसकी बात की गई है, रेचेट स्क्रू ड्राइवर की बात की गई है। तो रेचेट स्क्रू ड्राइवर कौन सा होता है, तो रेचेट स्क्रू ड्राइवर क्या होता है कि हत्थे को आगे पीछे घुमाने पर पेचकस एक ही दिशा में चलता है। पेचकस को चलाने के लिए बार-बार हाथ की पकड़ को नहीं बदलना पड़ता, ठीक है। ये थोड़ा सा नीचे आ गया, पीडीएफ में थोड़ा बहुत आगे पीछे होता रहता है, थोड़ा सा एडजस्ट कीजिए। चलिए यहाँ पर आई थिंक आपको दिख रहा होगा सारा कुछ ना। तो क्या है, रेचेट स्क्रू ड्राइवर में क्या होता है कि उसमें ऑटोमेटिक सिस्टम होता है। रेचेट स्क्रू ड्राइवर में उसमें क्या करते हैं, हमें हाथ से घुमाने की आवश्यकता नहीं होती है, ओनली हैंडल को क्या करना पड़ता है, प्रेस करना पड़ता है। और हैंडल को जब प्रेस करते हैं तो उसके अंदर ऐसा मैकेनिज्म लगा होता है कि जब हम हैंडल को पकड़कर दबाते हैं तो हमारा स्क्रू ड्राइवर है वो घूमने लगता है, क्लॉकवाइज घूमने लगता है और वो हमारे स्क्रू पेच वगैरह को टाइट कर देता है, ठीक है। तो वो रेचेट स्क्रू ड्राइवर का काम होता है कि हत्ते को आगे पीछे घुमाने पर पेचकस एक ही दिशा में चलता है। पेचकस को चलाने पर बार-बार हाथ से पकड़ने की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि हाथ की पकड़ को नहीं बदलना पड़ता। ये नहीं है कि हाथ से घुमाया फिर छोड़ा फिर वापस हाथ को लाए फिर घुमाया, ऐसा नहीं होता। उसमें क्या करना है कि हाथ से दबाव देना है, हटाना है, दबाव देना है, हटाना है, और हमारा स्क्रू वगैरह है वो आसानी से उसके माध्यम से टाइट हो जाता है, ठीक है डियर फ्रेंड। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, आपने एंड तक वॉच किया तो लाइक ज़रूर कीजिए, अपनी राय अपना सजेशन हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।